दोस्तों, आजकर सुद्र संभूक रिसी के कतल के बारे में कई तरह की अफाइफाइलाई जा रहे हैं। हमने भी संभूक रिसी के वद के बारे में जानने की कोशिस किया, कई तरह के कंटेंट पढ़ें, कई तरह की वीडियो देखें। कुछ वीडियो में कुछ तिलग धारी लोग बता रहे थे कि राम जो है संभूक रिसी की हत्या कर ही नहीं सकते हैं क्योंकि वो तो कंदमुल खाने वाले थे सबरी के जूठे बैर खाने वाले थे भगवान सीरी राम के बारे में एक और भांती है कहा जाता है कि बधवान सीरी राम ने तब करते हुए संभूक नामक सुद्र का वद कर दिया था लेकिन यह बात ठूर्ड़तीह पसकते हैं भला राम संभूक रिसी की हत्या कैसे कर सकते हैं एक ने बताया कि यदि राम को संभू की हत्या करनी थी उनके पास बहुत सारे साइनिक थे जाकर कर देते राम नहीं क्यों किया इसा बफ़वा है तो ऐसे लोगों को मैं बता दूँ कि गोडसे के पास भी बहुत सारी लोग थे लेकिन उसने स्वयम जाकर गांधी को गोली की कि यहां पर कुछ भी साबित नहीं होगा आगे चलिए दोस्तों आगे जो मैं पढ़ता हूं और वीडियो देखता हूं तब कुछ वीडियो में बताया जा रहे थे कि राम ने सुद्र संभू की हत्या किये क्योंकि वो पेड़ पर उल्टा लटक के देवलोग को पराजित करक तुलसी दास के बारे में किस तरह उसे इधर उधर करके सिच्छा बना दिया गया यानि कि यह लिपीड चिपीड की बाते करके अपने कुकर्मों को छुपाने की इन लोगों की पुरानी आदत है जो अब भी यह लोग जारी रखते हैं दोस्तों वास्तविक्ता अगर आप पढ़ने के बाद जानेंगे तो आपको निश्कर से ही निकलेगा कि जिन समाज को सद्यू से सिच्छा से वंचित रखा गया उस समाज में साइद एक तरकसील बुधिमान बेक्ति पैदा हुआ जिसका नाम था संभूक अब संभूक अपने समाज को जागरित करने के लिए स जो लोग खुद को सुद्य समझते हैं दो तो प्रकृति हमारे अंदर भेद नहीं करती है जो लोग आजकार भेद कर रहे हैं यह लोग सड़यांत्रकारी है और इस बातों को जो लोग छुपकर सुर रहे थे साइद संभूक रूसी उन्हें नागवार गुजड़े और यह का हत्या भी मैं सोयम करूंगा और राम जाते हैं बिना सुजबूज के महा ग्यानी महा तपेश्वी महा तरकसिल संभूक रिषी की हत्या कर देते हैं दोस्तों सच्चाई यही है कि संभूक रिषी की हत्या राम ने खुद किया था पढ़ लेना तर्क लगा लेना निस्कर से ही निकलेगा जय भी